नमस्कार, पंजाब केसरी में आपका स्वागत है। मैं हूं बलवंत तक्षक। हरियाणा विधानसभा का बजट सत्र शुरू हो चुका है। राज्य का राज्यपाल का अभिभाषण हो चुका है। 10 तारीख को कांग्रेस मनोहर सरकार के खिलाफ अविश्वास प्रस्ताव लेकर आएगी। 12 तारीख को हरियाणा का वर्ष 21-22 के लिए बजट पेश किया जाएगा। इन्हीं मुद्दों पर आज हम बातचीत करेंगे कांग्रेस की वरिष्ठ नेता और विधायक किरण चौधरी से। मैडम, आपका स्वागत है।
जी।
राज्यपाल का अभिभाषण हो चुका है। आपने बहुत सारे प्रस्ताव दिए थे जिनमें कानून व्यवस्था पर भी था, SYL पर भी था और न्यूनतम समर्थन मूल्य पर फसल की खरीद का भी था। ज़्यादातर आपके प्रस्ताव रिजेक्ट हो गए, क्या कहेंगे?
मैं तो इसको बहुत दुर्भाग्य मानूंगी क्योंकि सरकार जो है अहम विषयों के ऊपर चर्चा करने से भाग रही है। उसका मतलब ये है कि सरकार की नीयत जो है वो साफ नहीं है। जिस तरह से मेरे एस वाई मैं चार ऐसे खारिज करके इन्होंने भेज दिए, तेरह प्रस्ताव, तेरह कॉलिंग अटेंशन मोशन मैंने भेजे थे, जिनमें से चारों को इन्होंने, चार को तो अभी से खारिज करके भेज दिया। उनमें से एक तो कानून व्यवस्था का था। कानून व्यवस्था आज के दिन आप जानते हो इतनी बुरी तरह से चरमरा चुकी है और सरकार को उसके ऊपर जवाब देना चाहिए, चर्चा करनी चाहिए कि ये हालात इतने बद से बदतर हो रहे हैं, इनको किस तरह से सुधारा जाए, लेकिन उसको इन्होंने खारिज करके बाहर फेंक दिया। दूसरा प्रस्ताव जो इन्होंने खारिज करा है वो है SYL का। SYL नहर जो है वो हरियाणा, दक्षिण हरियाणा के लिए एक जीवन रेखा है। आज जो है सुप्रीम कोर्ट का फैसला हमारे हक में आ चुका है। छः साल से ऊपर उसके, छः साल के करीब मेरे ख्याल में होने जा रहे हैं। और अब अहम और भी ज़्यादा इसलिए है क्योंकि इन्हीं के बीजेपी के मंत्रियों ने किसान आंदोलन के समय पर ध्यान भटकाने के लिए उपवास रखे थे SYL नहर के नाम के कि SYL नहर लेकर आएंगे, SYL नहर लेकर आएंगे। आज जो है उसी नहर के ऊपर चर्चा करने से गुरेज कर रहे हैं और उसको ध्यानाकर्षण प्रस्ताव को जो है सिरे से खारिज करके बाहर फेंक दिया, यूं कह के कि ये ज्वलंत मुद्दा नहीं है। तो इसका मतलब ये है कि उस समय जो इनके मंत्री जो ये कर रहे थे वो सब कुछ झूठ था, वो सारा फरेब था। और अगर के ये विधानसभा के अंदर इसके ऊपर चर्चा करने तक से गुरेज कर रहे हैं। इसी तरह से जो है ये मैंने एक निजी रूप पर एक प्रस्ताव भेजा था, रेजोल्यूशन, कि हमारी असेंबली ये पास करके भेजे, केंद्र सरकार को सिफारिश भेजे कि हम ये तीनों जो कानून है हमारे किसान भाइयों के विरुद्ध में, इन तीनों कानूनों को निरस्त करा जाए। ये सिफारिश हमारी असेंबली करके भेज सकती है, क्योंकि पिछली बार इन्होंने धन्यवाद प्रस्ताव पास करके भेजा था। तो इस बार ये आप ये करके भेजिए, आपकी असलियत पता चल जाएगी, क्योंकि केंद्र के ऊपर ये बात डाल देते हैं सारे। आप हरियाणा सरकार के अंदर आप तो सिफारिश कर सकते हैं ना, लेकिन सरकार ने उस रेजोल्यूशन को भी जो किसानों के पक्ष में था उसको सिरे से खारिज करके बाहर फेंक दिया। इसी तरह से जो है एमएसपी के ऊपर जो है ये प्राइवेट मेंबर बिल था, उसका उसका मकसद का केवल ये था कि केंद्र जो कर रहा है वो करे। हम अपने हरियाणा के अंदर कम से कम जो एमएसपी निर्धारित है वो एमएसपी निर्धारित करी जाए और जो एमएसपी निर्धारित से नीचे कोई भी अगर कुछ खरीदता है तो उसके खिलाफ कानूनी कार्रवाई करी जाए। यही तो किसान भाई मांग कर रहे हैं, है ना? तो ये उसको भी, उसके ऊपर भी चर्चा करने से गुरेज करते हैं, उसको भी सिरे से खारिज करके बाहर निकाल दिया। तो इसका मतलब स्पष्ट है सरकार का कि कहने के और करने के कुछ और बातें हैं।
आपको ध्यान होगा मैम, जब किसान आंदोलन शुरू हुआ तो मुख्यमंत्री मनोहर लाल नारनौल में पानी को लेकर एक रैली करके आए थे।
जी हाँ।
और अभी हमने देखा कि जो पूर्व विधायक अटेली के नरेश यादव, उन्होंने आपको एक ज्ञापन दिया है और उन्होंने आपसे सहयोग मांगा कि SYL के निर्माण के लिए आप विधानसभा में इस मुद्दे को उठाया है और आगे भी लगातार इसको उठाती रहे। तो सरकार ने वो आपका प्रस्ताव रद्द क्यों कर दिया?
यही तो हैरानगी की बात है कि जल रैली कर रहे हैं आप और जल रैली कर रहे हैं आप, किस लिए कर रहे हैं? वहां पे उस इलाके के अंदर लोगों को क्या बताना चाहते हैं जब आप असलियत के अंदर विधानसभा के अंदर उसके ऊपर चर्चा ही नहीं करना चाहते। आज जो है सुप्रीम कोर्ट ने हमारे पक्ष के अंदर आदेश दे चुका है कि ये पानी हरियाणा का है। अब हम जो है उसके ऊपर क्या कार्रवाई कर रहे हैं, हरियाणा क्या कार्रवाई कर रहा है, क्या उसके विकल्प ढूंढे जा रहे हैं, इसके ऊपर चर्चा मैं करना चाहती थी ताकि हरियाणा का ये एक ज्वलंत मुद्दा सामने आए। लेकिन भ्रमित करने के लिए जरूर ये रैली कर लेंगे, उपवास रख लेंगे, लेकिन जब चर्चा करनी है जिसके ऊपर ठोस कदम उठाना है वो ये नहीं करेंगे। वो इनकी असलियत है, क्योंकि सदन पटल के ऊपर जो बात जो रखी जाती है वो सबको मालूम चलती है, वो ये नहीं करना चाहते। तो इनकी असलियत सामने आ गई ना, भ्रमित करने वाली बात कि हर तरीके से बांटो, भ्रमित करो, झूठ बोलो, जुमले बोलो और आगे बढ़ो, ये काम इनका।
अभी आपने लॉ एंड ऑर्डर की बात की कि खराब स्थिति है। आपने देखा होगा कि हमारे गृह मंत्री अनिल विज साहब जो हैं वो नए डीजीपी के लिए एक पैनल मांग रहे हैं और मुख्यमंत्री जी ने ऐलान किया है कि डीजीपी मनोज यादव का कार्यकाल एक साल के लिए बढ़ गया है। आपको क्या लगता है कि मुख्यमंत्री और गृह मंत्री में अगर डीजीपी के मुद्दे को लेकर खींचतान है तो क्या उसका भी लॉ एंड ऑर्डर की स्थिति पे कोई असर पड़ता है?
आज जो लॉ एंड ऑर्डर हो रहा है वो सबके सामने है, और क्यों नहीं पड़ेगा जब इंटरनल इनके इतने ज़्यादा क्या कहते हैं परेशानियां हो रही हैं, तो ये लॉ एंड ऑर्डर के ऊपर इस पर असर तो पड़ ही रहा है। पड़ क्या रहा है, सामने नजर आ रहा है। आज व्यापारी भाई जो है वो डरता है अपने घर से बाहर निकलने के लिए, दुकान पे जाके घर जाने के लिए डरता है। मा, माताएं जो है अपनी बेटियों को बाहर नहीं भेजती, रोज कहते खुलेआम जो है पिस्तौलें चला चला के नौजवान जो है गोली दाग रहे हैं, रेप हो रहे हैं, पंद्रह पंद्रह रेप कह रहे हैं कि कितने जो आंकड़े बता रहे हैं, हर अगले हर एक दिन छोड़ के रेप हो रहे हैं। तो ये सारी कानून व्यवस्था तो बिल्कुल खत्म हो चुकी है। आज हरियाणा के अंदर लंपन एलिमेंट्स का, क्रिमिनल एलिमेंट्स का बोलबाला है, खुलेआम अवैध शराब बिक्री हो रही है, सारा कुछ हो रहा है। तो ये सारा कुछ जो है कानून व्यवस्था तब चरमराती है जब सरकार का अंकुश खत्म हो जाता है। तो सरकार नाम की तो कोई चीज नजर आ नहीं रही।
आप देखिए मैम, जो जहरीली शराब से करीब सैंतालीस लोगों की मौत हो गई थी, सरकार ने एक कमेटी गठित की, फिर दूसरी कमेटी गठित की, फिर तीसरी कमेटी गठित की, और अभी मुख्यमंत्री जी ने कहा है कि मुख्य सचिव विजयवर्धन जी की अध्यक्षता में एक कमेटी और गठित कर दी है। आपको लगता है कि जो इस मामले में जो माफिया था या जिनकी संलिप्तता थी उनके खिलाफ कोई कार्रवाई होगी?
कमेटी गठित करने का मतलब यह है कि उसको रद्दी के टोकरे के अंदर फेंक दो। कोई भी चीज़ को रद्दी के टोकरे में फेंकना है तो उसको कमेटी में गठित कर दो। सच्चाई ये है कि एसआईटी गठित करी गई, उस एसआईटी ने अपने जो हैं वो सारे सुझाव दिए, उसके अंदर आला अफसर जो हैं उसके अंदर सम्मिलित पाए गए हैं, जो मुझे मालूम चला है, जो मतलब लोगों ने मुझे बताया है। और उसके साथ साथ जो है इथेनॉल, आपने ये देखा ईएनए जो है उसके ऊपर किसी तरह का अंकुश नहीं है, खुलेआम जो ये हो रहा है, 95% जो है से ज़्यादा ईएनए जो है इस्तेमाल करा जाता है शराब के अंदर, तो उसका ट्रेजेडी होती है जिसके कारण इतने सारे लोगों की मौत हो गई है। तो ये सारी की सारी चीज़ों के ऊपर मतलब ठोस कदम उठाने की बजाय हर एक चीज़ पे वो लीपा पोती करने की कोशिश जब करी जाती है तो स्पष्ट नजर आ जाता है कि सरकार जो है पूरी तरह से नाकामयाब हो चुकी है और वो सामने नजर आ रहा है। मैं नहीं कह रही हूँ, लोग कह रहे हैं।
कांग्रेस 10 तारीख को मनोहर सरकार के खिलाफ अविश्वास प्रस्ताव लेकर आएगी सदन में, लेकिन हमें पता है कि 40 विधायक भाजपा के हैं, 10 जेजेपी के विधायक हैं, सरकार को जितने विधायक चाहिए उससे ज़्यादा बहुमत है सरकार के पास, फिर इस अविश्वास प्रस्ताव के क्या मायने हैं?
आपने अच्छा प्रश्न करा। ये अविश्वास प्रस्ताव हम इसलिए लेकर आ रहे हैं कि इस सरकार की असलियत वो लोगों के सामने आए। ये हमें भी मालूम है कि इनके पास जो है एमएलएज हमारे से ज़्यादा हैं, लेकिन आज जो ये अलग-अलग स्वर के अंदर ये बात करते हैं, इनके कई एमएलए बाहर कुछ कह रहे हैं, अंदर कुछ कह रहे हैं, वो असलियत इनकी सामने आ जाए कि जब वोटिंग हुई, अविश्वास प्रस्ताव जब लाया जाता है तब उसके ऊपर वोटिंग होती है सदन के अंदर। वोटिंग के अंदर जो भी एमएलए इस कानून के पक्ष में वोट करेगा उसका पता चलेगा, जो इस कानून के विपक्ष में वोट करेगा उसका पता चलेगा। तो असलियत इनकी सामने आ जाएगी, है ना। तो हमारी नियत ये है कि असलियत इनकी जो है जनता के सामने आए, ताकि जनता देख पाए कि ये किस तरह से लोगों को भ्रमित करते हैं। और उसके बाद तो जनता का दरबार जो है वो सबसे, उससे ऊपर तो कोई दरबार है नहीं, और फिर जनता अपने आप सुलटेगी।
मैम, 12 मार्च को हरियाणा विधानसभा में नए वित्त वर्ष के लिए बजट आएगा। मुख्यमंत्री जी ने कहा है कि उनका फोकस जो है हेल्थ और कृषि पर ज़्यादा रहेगा। आपको लगता है कि हरियाणा के लोगों को इस बजट से कोई राहत मिल पाएगी?
वित्तीय स्थिति हमारी जो है पूरी तरह से तो ख़त्म हो चुकी है। आज दो लाख करोड़ से ज़्यादा जो है हमारा जो है हम कर्ज, कर्जा हमारे ऊपर है, सिर के ऊपर बोझ है। साथ ही साथ जो है तनख्वाहें जो हैं वो दी नहीं जा रही हैं समय पर, चाहे पुलिस डिपार्टमेंट हो या एजुकेशन डिपार्टमेंट हो। तो ये तो सारी बातें जो हैं अब कहने की और करने की दो अलग अलग हैं। सारा समझ पिछले छः साल के अंदर सारा आपने देखा, हर चीज़ जो है वो जुमला बन के रह जाती है। तो ये बड़ा दुर्भाग्य की बात है।
तो आखिरी सवाल है मैम, सरकार ने कहा है कि एक लाख करोड़ का निवेश आएगा और करीब पाँच लाख लोगों को हम नौकरियाँ देंगे। हरियाणा में बेरोजगारी की स्थिति आपसे छुपी नहीं है, आपको लगता है कि ये वादा पूरा हो पाएगा?
मैं बड़ी खुश होंगी अगर ये बात है तो हम भी कहते हैं उनका धन्यवाद करेंगे, लेकिन असलियत जो है वो कहते हैं ना खाने की और <laughs> दांत दिखाने के और चबाने के अलग अलग हैं। असलियत तो कुछ और दिखा रही है। इतना कर्जा हमारे सिर पर है, जो नया निवेश जो आप ला रहे हैं कहाँ से ला रहे हैं, कौन आ रहा है, वित्तीय स्थिति बिल्कुल बिगड़ चुकी है। जो हमारी पुरानी इकाइयाँ हैं वही पलायन करके बाहर चली गई हैं, तो नया कौन आ रहा है, कौन से जिले में कौन कौन आ रहा है, कहाँ पे आ रहा है, किस तरह से आप देंगे। जो आपने बिल का प्रावधान करा है उस बिल के अंदर भी प्रावधान इस तरह के करे गए हैं कि पचहत्तर परसेंट हमारे नौजवानों को मिलना मुश्किल है। आज जो सरकारी नौकरियों के अंदर तो कोई लगने वाली बात हो ही नहीं रही, उनको तो मतलब कॉन्ट्रैक्ट के ऊपर आप नौकरियाँ लगा रहे हैं, है ना। तो कॉन्ट्रैक्ट पे तो जब नौकरियाँ लगती हैं तो आप समझ सकते हो कि सौ तरीके की बातें चलती हैं उसके अंदर। और उसके साथ साथ आज जो नौ तैंतीस प्रति तैंतीस परसेंट जो हैं एजुकेशन डिपार्टमेंट की नौकरियां पड़ी हुई हैं खाली, इतने सारे जो पेपर हैं वो रद्द हो रहे हैं। तो जो बेचारे महंगाई इतनी चरम सीमा पे पहुंच गई है, पेट्रोल डीजल के ऊपर आपने इतना ज़बरदस्त टैक्स लगा दिया है, टैक्स कम करने के बजाय आप टैक्स पे टैक्स लगाए जा रहे हो, तो आम जनता की जेब आप काट रहे हो। बेरोजगारी जो है चरम सीमा पे जैसे है, मैंने आपको कहा, तो ये आने वाले समय में लोग करेंगे क्या?
शुक्रिया मैम पंजाब केसरी बातचीत के लिए।
थैंक यू जी, धन्यवाद।
नमस्कार। तो ये थे कांग्रेस के वरिष्ठ नेता और विधायक किरण चौधरी, जिनका ये मानना है कि हरियाणा पर लगातार कर्ज बढ़ रहा है, वित्तीय स्थिति खराब है, बेरोजगारी की दर में बढ़ोतरी हो रही है और सरकार जो वादे करती है उनका पूरा करना मुश्किल है और अगर फिर भी पूरा करती है तो वे उनका आभार व्यक्त करेंगे।
आया नहीं अभी बोला बोलेगा कल सारी बात कल का वो पहले ना नोट।
पंजाब केसरी के लिए कैमरामैन अमनदीप सिंह के साथ बलवंत तक्षक, चंडीगढ़।